इस मंच पे, मतलब बड़े मंच पे, बड़े परदे पर, कैसे पहुँचे आप? बच्पन से ये चाहते थे? जी, यहां तक के पहुँचने का तो बहुत लंबी कहानी है. मैं एक चछतिस गड़ में गरीब किसान के घर से मेरा जनम हुआ है. मेरा जनम भुमी गाओं है, यहां राइपूर, दुर्ग, राजनान गाओं के पास एक मौह भाठा गाओं है. वहां मेरा जनम हुआ, 1979 में. और गरीब किसान होने के कारण मेरे माबाप हर साल पलाइन करते थे, इस कारण मेरा पढ़ाई भी नहीं हो पाया. लेकिन बचपन से मैं बहुत चुलबूला था, जैसे डिब्बा हुआ, रामलीला देख लिया बचपन में तो उसका नकल करना, नाचा देखा तो नाचा का नकल करना, इस टाइप का मेरा स्वभाव था. लेकिन इस्थाई हम 36 गड़ में रूप नहीं पाते थे, हमारे माबाप जो है बचपन से हमें पलाइन करने ले जाता था, कभी महराष्ट चला गया, वर्धा, नाखपूर चला गया, कभी और किसी सहर में चला गया, ऐसे जाते रहें. तो, 1981 में मेरे माता पिता जी जो है, उस छोटे से गाउ माउह भाठा से भिलाई पलाइन करने आया, वहाँ मेरे पिता जी को एक प्राइबिट कमपनी में जौप लगा, तो वहाँ पे हम इस्थाई हो गया और आज तक के भिलाई में ही गर आए, तो भिलाई में आने के बाद, फिर से मैं, मतलब पढ़ाई तो करता नहीं था, घुमता था, माबाप काम में जाते थे, और एक मेरा छोटा भाई था, उसको लेके मैं इधर-इधर गुमता था, उसका देखरेक करता था, फिर आसपास वाले बोला कि तुम्हारे बच्चे जो, बच्चा जो है, उंकार बहुत अच्छा है, उसको कलाकारी का साउख है, तो इसको बिगरने मत दो, इसको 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 इसकूल में डालो, तो मेरे माता पिता जी जो है, बिंदा नगर में रहता हूँ मैं, भिलाई में, तो वहाँ एक छे खंबे का इसकूल था, पहली से तीसरी तक के, तो उस इसकूल में ले जाके मुझे भरती कराया गया, तो उस वक्त तक के मेरा उमर बाराव वासकी हो गया था, क्योंकि मैंने दूसरी तक के महराश्ट में पढ़ाई किया, वहाँ से फिर वापस शत्तिस गढ़ गाँ आया मौह भाठा, फिर मौह भाठा में आके, फिर पहली से चालू किया, फिर दो तीन साल वहाँ पढ़के फिर भिलाई आ गया.